हेलो गाइज, बेलकम टू अनदर वीडियो पो भी आप देख सकते हैं तो यदि आपको ये चीज़ देखना है कि आपका जो ट्रेन है वो कहा तक पहुंचा है या फिर आप जिस भी ड्रूट्स से सपर करने वाले हैं उसमें जितने भी ट्रैन है उसके लिस्ट को देखना चाते हैं तो यह अब आप अपने मोबाइल से कर सकते हैं तो चलिए इस वीडियो को सुरू करते हैं बिना किसी दिर्य के साथ नमसकार दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सस्क्राइब करें इस घंटी के आइगन पर प्रेस करें औल सेलेक्ट करें हमारे सबी पीडियोस सबसे पहले देखने के लिए तो दोस्तों यदि आप अपने मोबाइल के जड़िये ट्रेन के live location के बारे में पता करना चाते हो या फिर उसके list को देखना चाते हैं या फिर ट्रेन का timing को पता करना चाते हैं तो इन सबों कामों के लिए आपको अपने मोबाइल में एक application को डाउनलोड करना होगा और application को डाउनलोड करने के लिए आप play store को open कर देंगे और जैसे यह आपका play store open हो जाएगा यहाँ पर आपको search बार में tap करना है bear is my train तो यह आप search कर देंगे और उपर में आपको bear is my train application दिख जाएगा तो जिस तरीके से आप अपने mobile में किसी other application को install करते हैं उसी तरीके से यहाँ भी आपको इस application को install करके open कर लेना है यहाँ पर हमने time बचाने के लिए इसे पहले ही install करके रखा था तो इसे हम open कर लेते हैं open करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ इस परकार के dashboard देखने को मिलेगा तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने local language को select करना है तो यहाँ पर आप अपने local language को select कर लेंगे यहाँ पर हम Hindi को select कर लेते हैं और यहाँ पर हम इसे submit कर देते हैं इसके बाद यहाँ पर आपको एक simple interface मिल जाता है और यहाँ मैं आपको जितने भी option दिख रहा है इन सबों के बारे में मैं आपको समझाओंगा तो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर आपको उपर में जो यहाँ पर station का नाम है वो आपको देना है यानि कि जहां से आप अपने journey को start करेंगे उस station का नाम आपको यहाँ पर लिखना होगा तो यहाँ पर जैसे ही आप name type करना शुरू करते हैं आपको suggestion में यहाँ पर नाम आने शुरू हो जाते हैं तो जैसे ही आप एक दो letter लिखेंगे या फिर आप उस station का short name लिखेंगे तो वो station यहाँ पर आपको दिख जाएगा उसे आप यहाँ से select कर लेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे उस station का नाम type करना है जहां तक ही आप अपने journey को करना चाहते हैं तो यहाँ पर हम अपने जो station का name है उसे हम select कर लेते हैं उसके बाद यहाँ पर आपको train ढूंडे पर click कर देना है तो जैसे ही आप train ढूंडे पर click कर देंगे यहाँ पर आपके route में जितने भी train उपलब्द होंगे वो आपको यहाँ पर एक list मिल जाएगा उसके अलाबा यहाँ पर आपको एक option मिलता है सभी तारिक तो जब आप इस पर click करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ list देखने को मिलेंगे जैसे कि यदि आप आज के train को देखना चाते हैं तो इस पर click करेंगे आने बाले कल के train के list को देखना चाते हैं तो इस पर click करेंगे या फिर यदि आप किसी other date में सफर करना चाते हैं तो आप इसे नीचे select करेंगे और आप जिस भी date में सफर करना चाते हैं उसे आप यहां से select करेंगे अब यहाँ पर आपके route में जितने भी train उपलब्ध हैं उसका list आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं उपर में आपको train का नमर देखने को मिल जाएगा उसका टाइमिंग आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसे की दानापूर इंटर सिटी का जो टाइमिंग है वो सड़े 5 बजे है और यह हमें 11 बज के 25 मिनट पर यानि की सड़े 11 बजे के लंजम यह हमें पटना जक्सन पर पहुँचा देगी और नीचे आप इस टेन का नाम देख सकते हैं दानापूर इंटर सिटी एक्सप्रेस तो यहाँ पर उसी तरीके से आप अपने टेन को उसके टाइमिंग को यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं उसके अलावा यदि आप उस टेन के लुकेशन को देखना चाते हैं तो आप जिस भी train से सफर करने वाले हैं उस train को यहाँ से आप select कर लेंगे और select करने के बाद यहाँ पर आपको उसका जो location है वो आपको दिख जाएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका जो live location है वो यहाँ पर दिख रहा है और यह आपके station तक कब तक पहुँचेगा वो आप यहाँ पर देख सकते हैं यदि train यहाँ पर late से चल रहे होते हैं तो यहाँ पर rate में आपको timing देखने को मिलता है तो इस तरीके से आप अपने train के location को भी यहाँ पर check कर सकते हैं अभी तक हमने सिखा कि आप अपने train के list को कैसे check कर सकते हैं उसके timing को यहाँ पर कैसे पता कर सकते हैं और जिस train से आप सफर करना चाते हैं उस train के location को यहाँ पर आप कैसे देख सकते हैं तो यहाँ पर हमने इस सारे train को असानी से पता कर लिया है उसके अलावा भी यहाँ पर आपको और भी कई सारे options देखने को मिलते हैं जैसे कि यहाँ पर आपको एक option देखने को मिलता है train खोजेंगा माल लिजे कि आप जिस route से यहाँ पर आप train को search कर रहे हैं उस route में कई सारे train उपलब्द हैं और आपको ट्रेन ढूंडने में मुश्किल हो रहा है और आपको उसका जो ट्रेन का नेम है वो पता है या फिर आपको अपने ट्रेन का नमबर पता है तो उस ट्रेन का नाम या फिर नमबर आप यहाँ पर दच करेंगे तो वो ट्रेन यहाँ पर आ जाएंगे और उसका जो ल कलेंगे तो यहाँ पर आपको एक स्रीपर कीदेश करेंगे तो आपको बताये जाएगा कि इस ट्रेंड में कितने वह जह Anda की एसchtी इसमें किने ट्ब्ध हैं घो आपको यह नबाइखकर उसके अलाबह यहाँ पर आप今天 लिपर क्लास के लिए टिकट देख सकते हैं और आप अपने टिकट में सीट को भी यहां पर देख सकते हैं जैसे कि मालीज यहां पर हमारा या फिर side lower या फिर side upper यह आप यहां से पता कर सकते हैं तो यह जो सिविधा मिलता है वो आप इसी application से देख सकते हैं और यह आपके लिए काफी useful रहेगा जब आप अपने journey को करेंगे तो उसके अलाबा यहां पर आपको एक और भी option देखने को मिलता है PNR करके यहां पर आप दूसरे नमर में जाएंगे तो यहां पर आप अपने ticket का जो PNR नमर होता है जो की आपके ticket में उबलब्द होगा उस PNR नमर को dial करके उसका जो इस्थिती है वो आप देख सकते हैं और आपका जो ticket है वो 100% सही है या फिर नहीं है उसके बारे में भी आप जानकारी करना है तो यहां पर आपका personal ID का required होगा और यदि आपको नहीं पता है कि personal ID कैसे create करते हैं ticket booking करने के लिए तो यह आप बड़े ही आसानी से हमारे वीडियो को देख करके कर सकते हैं इसके लिए हमने एक complete playlist बनाया है IRCTC railway ticket booking तो आप उस playlist को जरूर फोलो करें तो यहां पर हम करकि असानी से अपने टिकट को booking कर सकते हैं इसके लिए आपको कहीं पर भी जाना नहीं होगा और नहीं आपको लंबे ट्रेन की मदद से यहाँ पर हमने सिखा कि आप अपने ट्रेन के लिस्ट को कैसे देख सकते हैं ट्रेन के टाइमिंग के बारे में कैसे पता कर सकते हैं और जिस ट्रेन से आप सपर करने बाले हैं उसके लाइब लुकेशन को आप कैसे देख सकते हैं उसके साथ ही यहाँ पर हम हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ टैंक यू पर वाचिंग इस वीडियो जय हिंद जय भारत